आज हम cheese sandwich बनाने वाले हैं। cheese sandwich बनाने के लिए मैंने कॉर्न और शिमला मिर्च का यूज़ किया है और कुछ नहीं डाला है। हम कॉर्न को पानी में चढ़ा, पानी में उबलने के लिए रख देंगे गैस के ऊपर और एक शिमला मिर्च लेंगे, उसे बारीक बारीक कट कर लेंगे और फिर इस बारीक कटी हुई शिमला मिर्च को भी हम कॉर्न के साथ सिर्फ दो मिनट के लिए पानी में उबाल लेंगे। पानी में उबल जाने के बाद, दो मिनट पानी में उबल जाने के बाद उसको हम छान के निकाल लेंगे, थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। फिर हम इसमें थोड़ी सी सेजवान चटनी, मियोनी डालेंगे दो चम्मच और मियोनी डालेंगे दो चम्मच और हम इसमें चीज़ के स्लाइस डाल देंगे। चीज़ के स्लाइड स्लाइस आप अपनी मर्ज़ी से डाल सकते हैं। मैंने यहाँ तीन चीज़ के स्लाइस लिए हैं और उसके बाद मैंने उसमें थोड़ा सा ऑरिगानो भी मिलाया है। उसके बाद इसको इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे और कुछ मिलाने की ज़रूरत नहीं है। बच्चों के लिए इतना सा टेस्ट काफ़ी है। उसके बाद उसके बाद उनको मिलाने के बाद ब्रेड के स्लाइस ले लेंगे और इस स्टफिंग को उसमें अच्छे से फिल कर देंगे। अच्छे से फिल हो जाने के बाद बटर लगा देंगे उसके ऊपर और फिर सैंडविच मेकर में उसको गैस के ऊपर पकने के लिए रख देंगे। दोनों साइड गैस के ऊपर दोनों साइड उसको अच्छे से पका लेंगे दो दो मिनट के लिए। तब तक दूसरा सैंडविच तैयार कर लेंगे इधर। और आप देखेंगे कि दो मिनट में ही अच्छे से दोनों साइड से सैंडविच पक के तैयार हो जाएगा। ये देखिए, दोनों साइड बहुत अच्छे से पक गया है। बच्चों को बहुत पसंद आता है, नाश्ते में बड़े बच्चे सभी खा सकते हैं। और आप इसको कट करके देखो कितना tasty और यमी लग रहा है ये। आप ज़रूर ट्राई करें, बच्चों को भी बहुत पसंद आएगा। Thanks for watching.